बिसमिल्यारवारभावारवहीम, Assalamualaikum जिए ये इस वीडियो में जो है हम शॉर्टकट कीज जो हैं वह वीयू स्टूडियो की एंड्रोइड स्टूडियो की देखेंगे वह तमाम केंदर एक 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 के साथ आप काम कर सकते हैं यह देखें मैं इसमें जो है ASP.NET का मैंने एक project on किया हुआ है इसमें suppose करें आप किसी भी software में है चाहे आप dev में है, चाहे आप video studio में है, चाहे आप android studio में है यह आप तमाम में की control keys apply कर सकते हैं, यह trick है बहुत यह असान suppose करें मैंने यहाँ पे text properties की change करनी है मैं इस जगह पे हूँ, लाइन के front पे हूँ, अगर मैं arrow के साथ हाँगा तो यह देखें आप character by character मैं next time आगे की तरफ जा रहा हूँ, तो this is a bad way तो इसकी बजाए मेरे पास एक और method है, मैं control की press करके control plus right arrow right arrow press करूँगा, तो word by word मैं next jump कर तक आ रहा हूँ, this is a right way yes, अगर मैं बिल्कुल इसके end पे जाना चाहता हूँ, यहाँ पे, तो मेरे पास अगर मैं इस जगह पे हूँ left side पे हूँ, right side पे जाना चाहता हूँ, मैं end की press करूँगा, end की press करने से मैं end पे आ देंगा, line के end पे और अगर मैं home की press करूँगा, तो line के start में, अब मैं इसके end प्रेस करता हूँ, और control और left arrow प्रेस करता हूँ, word by word इस side पे आने के लिए, यह देखें, मैं यहाँ पे इसकी property जो है, वो change कर सकता हूँ, text की जगह पे कोई भी property यूज़ कर सकता हूँ अगर suppose करें, आपने C++ का project on किया हूँ, यह देखें, यहाँ पे भी आप same as it is key को यूज़ कर सकते, control word by word, अब next word by word जा रही है, अगर मैं home की press करूँगा, तो line के front पे आ गया, end press करूँगा, तो line के आखर में आ गया, इसी तरह से मेरे पास यह android studio का code भी open है, अगर suppose करें, मैं line के top पे हूँ, front पे, तो मैं control right arrow, तो यह देखें, यह word by word next आगे की तरफ जाए जाए है, और अगर मैं home की press करूँगा, तो start में end की press करूँगा, तो end पे, और अगर आपको page के बिल्कुल start पे आना है, यहाँ पे, और आप इस जगह पे, तो आप simply home की press करें, control home, control home press क अचाते हैं, और आप इस वकल top ने हैं, तो control end प्रेस करें, तो आप बिल्कुल page के end पे आ जाएगे, और यह तमान टूल्स के अंदर apply की जासे है, चाहे, eclipse हो, net bean हो, कोई भी software हो, control home, control end, यह मैब दूसरे software में भी यूज़ करता हूँ, control home, control end, तो आए हो, आपको यह कीज अच्छे लगे होँ, नेक्स ट्रिक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और नेक्स वीडियो तक के लिए अपना ख्यार रखें, और दौाओं में याद रखें, अल्लाहाफेश